टेली टप आप 30 मिनिट का फुल रीचारज में आज हम आपको करेंगे रीचारज आपके फेवरिट टीवी शोज में होने वाले ड्रामा वाली खबरों से जहां एक तरफ इशिता के कॉलेज जाने से ये हैं मोहबते में आएगा ड्रामा वहीं दूसरी तरफ एहम की एंट्री से साथिया में भी आएगा नया ड्रामा जहां एक तरफ धानी का डांस लाएगा इश्का रंग सफेद में ड्रामा वहीं डॉक्टर मधुमती भी कर रही हैं अपने शो में नया ड्रामा तो देर किस बात की शुरू करते हैं टेली टॉप आप दीस मिनिट का फुल रीचारज तीस मिनिट का फुल रीचारज जूम टेली टॉप आप टॉप धमाका में आज हमारे साथ हैं देबीना जिहां यानि की डॉक्टर मधुमती फर्स्ट ऑन जूम देबीना ने बताया कि रील लाइफ में डॉक्टर का रोल प्ले करते करते वो रील लाइफ में अब डॉक्टर बन गई हैं जी हां दर असल बात ये है कि देबीना शो में एक डॉक्टर का रोल प्ले कर रही हैं और इसकी वज़े से उन्हें कुछ medicines की knowledge हो गई है और जब भी गुर्मीत बीमार पड़ते हैं तो देबीना ही दे देती है medicines हाँ उसका प्रॉपर एलाज कर देती हूँ और जब देखती हूँ कि बीमारी थोड़ी लंबी किज गई तब मुझे लगता है कि नहीं अभी तो आसली डॉक्टर के पास लेके जाना चाहिए वो तो बहुत खुश है इन फाक्ट एक सीन में मुझे किसी पेशेंट को इंजेक तो नोइंग माई खुराफाती दिमाग उनमीद को पता है कि मुझे काफी मज़ा आ रहा है यह है महबते में आ गया है इंट्रिस्टिंग ट्विस्ट का टॉप आप जब इशिता रमन के बिजनस को अच्छे से समालने के लिए MBA की क्लासस जॉइन करेगी कॉलेज में जो उससे नहीं हो पाता वही रमन बहा पहुंच कर स्टूरंस की लगाता है क्लास 30 मिनिट का फुल रीचारज जूम टेली टाप आप साथ निभाना साथ्या में एहम के ड्यूपलिकेट की हो गई है एंट्री एहम के ड्यूपलिकेट की एंट्री के सीक्विंस को जन्माष्टिमी में किया गया है शूट जहां गोपी और कोकिला की होगी एंट्री और एहम को गोविंदा बना देख शॉक्त रह जाएंगे दोनों 30 मिनिट का फुल रीचारज जूम टेली टाप आप टेली टाप आप में आज हम आपके लिए लाएं हैं सीरियल ससुराल सिमर का के ड्रामे का डोज जहां भारतवाज परिवार से मिराश होकर घर लोटी है सिमर और जो यहां आकर बच्चों को बताती है कि वहां उसे अंजुली से मिलने नहीं दिया गया भारतवाज परिवार में हुए सिमर के साथ के सलूप को लेकर पियूश को आ गया है बेहद गुसा जिसके बाद अब उसने ठान ली है कि वो प्रेम भारतवाज को सबक सिखा कर रहेगा आज का बोनस धमाका अब डीवी पुर में किसके रूमैंस की बारी अब आई आपको टेली टप आप में मिलवाते हैं डॉक्टर मधुमती और उनको बेहद जाने वाले मोहन से जो हमेशा कुछ न कुछ करके मधुमती की साड़ी से अपना शिर्ट मैच कर ही लेते हैं और अक्सर उन्हें इंप्रेस करने की कोशिश भी करते हैं कुछ ऐसी ही कोशिश उनकी यहां भी आई नजर है आम ही डॉक्टर मोधुमती और फिर से बे मन से इंट्रोड्यूस करा रही हूँ डॉक्टर मोहन को जो कि हमेशा मेरे साथ मैचिंग मैचिंग कपड़े पहन के आता है वो डाई में डूबो के सेम सेम कलर ऐसे से कपड़े लड़कों को सूट थोड़ ना करता है फिर भी पता नहीं पहन के क्यों आ जाता है थबकी में आ गया है एक और ट्विस्ट जिससे हम आपको करेंगे रीचार्ज जीहां श्रद्धा कोशी से सच निकालने के लिए पिला देती है उसे शराब श्रद्धा जानना चाहती है कि आखर कोशी किस मकसद से पांडे परिवार में आई है मगर कोशी है कि उसकी ये चाल समझ जाती है और कुछ भी नहीं बताती है शराब पिला दी क्योंकि उसको कुछ रास जानना था लेकिन उसको यह बात नहीं पता है कि आसे दस बोतले भी पिलवा दोगे तो भी कोशी देवी को कुछ नहीं होने वाला रास पते करने आई थी तीस मिनिट का फुल रिचार्ज जूम टेली टाप अप विशकन्या में हो रहा है दोस्ती का रिचार्ज जिहां वेदा और मलय की शादी से पहले अपु उनके लिए पार्टी ओगनाईज करती है तभी वेदा अपु की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाती है लेकिन अपु बोलती है कि वो तो पहले से उसे दोस्त मानती है तभी होता है एक हादसा अपु वेदा और मलय की पेंटिंग लेकर आती है और उस पेंटिंग में लग जाती है आग अब हम आपको रिचार्ज करते हैं धानी के डांस की खबर से जिहां इशका रंग सफेद में धानी कर रही है डांस और इस डांस करने के पीछे का रीजन है कुछ खास दरसल धानी चाहती है कि त्रिपुरारी के मुँ से उसका गुणा कबूल कर वाले इसलिए वो बन जाती है डांस और उसे शराब पिलाती है अब देखना इंट्रिस्टिंग होगा कि धानी इस मकसद में काम्याब हो पाती है या नहीं ब्रम्हर आक्षस में रिशब और रहना आ गए है एक जंगल में जिहां दरसल बात ये है कि रिशब की बेहन और रहना की बेस्ट फ्रेंड राखी हो गई है गायब जिसे धूनने के लिए ये दोनों भी आ गए हैं जंगल में रिशब अपनी बेहन की शादी कराता है अपनी फैमिली के अगेंस्ट जाकर तब ही राखी और उसके पती को कोई उठा ले जाता है जिसकी वज़़े से ये दोनों हो जाते हैं परेशान क्योंकि उसका पीछा कर रहे हैं हमारे कुछ रिश्तेदार जो उसकी शादी किसी और से कराना चाहते थे तो हम उनको बचाने के लिए उनको ढूंडते हुए जंगल में भाग रहे हैं एक दूजे के वासते में आगया है हाई इंटेंसिटी ड्रामा का टॉप आप जब आधित्या से शादी के लिए सुमन हो जाती है रेडी जिस से श्रवन हो जाता है परिशान अपैरंटली आधित्या के साथ शादी के लिए तयार होने के डिसिजन को नीचा दिखाने के लिए श्रवन रखता है पाटी जिसमें सुमन की करता है वो इंसल्ट वहीं सुमन और आधित्या आ जाते हैं क्लोज इश्कबाज में आगया है इंट्रिस्टिंग ट्विस्ट का टॉप आप जब शिवाई की दादी अनिका को ओब्रॉय मैंशन में रक्षा बंधन सेलिबरेट करने के लिए इन्वाइट करती है जहां अनिका अपने भाई साहिल को लेकर पहुँचती है अपैरंटली शिवाई अनिका के अपने भाई साहिल के लिए प्यार और केर को देख हो जाता है इंप्रेस उसे लगता है जिस तरह से वो अपने भाईयों से प्यार करता है उसी तरह अनिका भी साहिल का रखती है ख जिसके बाद रिशी उसे अस्पताल लेकर जाता है। इसी बीट रिशी के आफिस में होता है बॉम ब्लास्ट जिसमें कई लोगों की हो जाती है डेथ। लेकिन रिशी लेट पहुँचने की वज़ा से बच जाता है। अपैरंटली इसके बाद रिशी को फिर तनू की याद आती है। शक्ती अस्तित्व एक एहसास की में आ गया है हाई मेलो ड्रामा का ट्विस्ट जब हर्मन के सामने सौम्या अपने राज का कर देती है खुलासा जिसके बाद हर्मन उसे रूडली बिहेव करने लगता है। जिससे परेशान होकर सौम्या हर्मन से दूर जाने का कर लेती है फैसला और घर से भाग कर जंगल में चली जाती है। अपैरेंटली इसके बाद हर्मन सौम्या को करने लगता है मिस। ये रिष्टा क्या कहलाता है में आगया है इंटरिस्टिंग ट्विस्ट का टॉप आप जब कार्तिक नायरा के सपने में खो जाता है। Apparently कार्टिक सपने में देखता है कि उसके नायरा से हो गई है शादी, लेकिन बीच में ही कोई उस पर फैंक देता है पानी, ये शक्स कोई और नहीं गायू होती है, जिसे कार्टिक लगा देता है डांट क्योंकि गायू कार्टिक को नायरा के सुन्दर सपने से जगा देती है. आज का बोनस धमाका, अब डीवी पूर में किसके रूमैंस की बारी? 30 मिनिट का फुल रीचार्ज, जूम टेली टाप आप! उडान में आगया है हाई मेलो ड्रामा का ट्विस्ट जब इमली विवान के करीब जाने लगती है और सूरज से अपने रिलेशन्स को बूल, विवान के साथ जिंदगी बिताने का लेती है फैसला. वहीं सूरज विवान और इमली की बड़ती नजदीकियों को देख हो जाता है परेशान और इमली को वापस अपनी जिंदगी में लाने की करेगा कोशिश. स्वरागनी में आ गया है इंट्रिस्टिंग ट्विस्ट का टॉप आप जब आदर्ष की सच्चाई पता चल जाएगी स्वरा और रागनी को. स्वरा और रागनी को ये पता चल जाएगा कि आदर्श परिनीता के साथ मिलकर प्रॉपटी के लिए कर रहा है उन्हें ब्लाक मेल जिसके बाद दोनों मिलकर आदर्श और परिनीता को एक्स्पोस करने की करेंगी कोशिश राखी पर देबीना को मिला फोन का तौफा टेली टप आप में आज देबीना ने शेर किया हमसे अपना एकसाइटमेंट राखी पर देबीना को अपने मूँ बोले भाई से मिले दो ऐसे तौफे जिन्हें लेकर उनकी खुशी का नहीं है ठिकाना आप ही रेखे वो क्या है खास तौफे इसको मैं घर पे जाके लगाओंगी बहुत इंट्रेस्टिंग लगाऊंगी यह जो old model वाला, actually मैंने कभी आते जाते ऐसे बोला था कि मुझे ऐसा एक फोन का बहुत शौक है जो पुराने जमाने का फोन होता था ऐसे, किर्रिंग किर्रिंग करके बज़ता हुआ, तो मेरे भाई को याद रहा और वो लेकर आया, thank you romance. आईए अब आपको करते हैं रीचार्ज सीरियल कुमकुम भागय के अभी, यानि कि शबीर आलुवालिया के डांस वाले विडियो के साथ, जिहां देखिए शबीर अपने दोस्तों संग कर रहे हैं डांस वाला धामाल और दिया चालेंज अपने फ्रेंज को इस डांस के लिए तीस मिनिट का फुल रीचार्ज, जूम टेली टाप आप टली टाप अपने आपको पहले ही किया था रीचार्ज की सीरियल कुछ रंग प्यार के ऐसे भी में देव और सुनाक्षी का हो गया है ब्रेक आप और जिसके बाद सुनाक्षी का दिल पूरी तरह से तूट जाएगा और अब हम आपको बताते हैं कि कैसे सुनाक्षी के टोटे हुए दिल का इलाज करेंगे एक बिंगॉली डॉक्टर रित्विक जी हां हम बात कर रहे हैं सुनक्षी की लाइफ में एंट्री करने वाले नए किरदार डॉक्टर रित्विक की जिसे निभा रहे हैं टीवी स्टार जैस सोनी शो में जै सुनिक की एंट्री के बाद कैसे दिखेगा सुनक्षी की लाइफ में हाई मेलो ड्रामा ये देखने वाली बात होगी और अब बाई आपको बताते हैं कि आखरकार डांस रियालिटी शो जलक दिखला जाके होस्ट मनीश पॉल ने शो की जज जाकलीन को क्यों कहां गुंडी ओर रैत जी हाँ दरसल मनीश और जाकलीन शूटिंग के फ्री टाइम में कर रहे थे मस्ती तभी जाकलीन ने उनकी तरफ किया वार कागस के टुकडों से जिसके बाद मनीश ने जाकलीन को गुंडी ओरत कह कर करवाया इंट्रोड्यूस और की मस्ती आगे अब आपको बताते हैं कि कॉमेडी शो दे कपिल शर्मा शो में शो होस्ट कपिल शर्मा की किसने की बोलती बंद। शुपी सादली आईए अब आपको दिखाते हैं कॉमेडी शो दे कपिल शर्मा शो की टीम की दुबाई में मस्ती वाली वीडियो जीहां देखे इस वीडियो को जिसे अपने सोशल नेटवरकिंग साइट पर अपलोड किया है कॉमेडियन अक्ट्रस सुगंधा मिश्रा ने जिसमें कपिल शर्मा अली अजगर दुबाई में मस्ती के मूड में नजर आ रहे हैं अब हम आपको रिचार्ज करते हैं रियालिटी शो जलक दिखला जाकी जलक से जीहां इस हफते इस मंच पर हुआ काफी धमाल जिसकी एक जलक टेली टप अप लाया है आपके लिए आईए अब आपको करते हैं रिचार्ज सीरियल तेरे बिन में आने वाले नए ट्विस्ट के साथ जीहां आने वाले दिनों में सीरियल में दिखेगा अक्षय और विजया का रोमांटिक मोमेंट जब अक्षय विजया के लिए बनाएगा लजीज पक्वान जिसे देख विजया भी हो जाएगी इंप्रेस यानि कुल मिला कर आने वाले दिनों में दोनों के बीच दिख सकता है है एपी वाला मैरेज लाइफ और अब बारी है अनिल कपूर के शो 24 की खास खबर से रीचार्ज करने की जीहां धेर सारे ड्रामे और स्टांस के साथ इस हफते दिखा जे और माया का किसिंग सीन भी जो पहले से ही है हाईलाइटेड इस हफते कपिल शर्मा के शो में पहुँची फ्लाइंग जट की टीम और यहां आकर इन्होंने मचाया धम्माल तीस मिनिट का फूल रीचार्ज जूम टेली टाप आप टीवी पूर के भाई बहन के प्यार यानि की रक्षा बंधन की खबर से हमने आपको रीचार्ज तो किया था और आज हम आपको दिखाते हैं कुछ राखी स्पेशल खबरें सबसे पहले आपको रीचार्ज करते हैं मोनी रॉय की खबर से इस फेस्टिवल पर मोनी ने बांधी अपने भाई को राखी सीरियल साथ या साथ निभाना की मीरा यानि की तानिया शर्मा ने इस राखी पर अपने सेट के को स्टार और सबसे खास विशाल सिंग यानि जिगर काका को बांधी है राखी और बड़ी ही मस्ती में दोनों ने सेलेब्रेट किया रक्षा बंधन तीस मिनिट का फुल रीचारज जूम टेली टाप आप टेली टाप आप आज आपके लिए ले आया है खबर मनीश राज सिंगानिया के नए जुनून की जो इन दिनों है इनका ये नया डांस फॉर्म जिसे सीखने की मशक्त में जुटे हैं इन दिनों जनाब और इसमें इनका पूरा साथ दे रही है उनकी अजीज दोस्त अविका जो उनके इस टांट डांस को कैमरा में कर रही हैं खैद और अब बारी है साथ्या की गोपी यानि की देवुलीना के राखी की एक जलक दिखाने की जीहां देवुलीना ने भी अपने भाई के कलाई पर बांधी राखी और इस स्पेशल मोमेंट को सोशल मीडिया पर शेयर भी किया तीस मिनित का फुल रिचाज जूम टेली टॉप आप